इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. LTBM oral suspension आम तोर पर बच्चों को allergy के लक्षनों जैसे कि नाक बहना, छीकना, खुजली, सूजन, कंजेशन और आखों से पानी आने के इलाज के लिए दिया जाता है. ये अस्थमा और त्वचा की allergy के उपचार में भी मदद कर सकता है. अपने बच्चे को यह दवा भूजन से पहले या बाद में निर्धारत खुराक, समय और तरीके से एक निश्चित समय पर दें. अस्थमा के लिए LTBM Oral Suspension शाम को या शारीरिक गतिविधी से दो घंटे पहले देना पसंद करें. allergy के लिए लक्षनों की शुरुआत के समय के आधार पर इसे सुभह या शाम को देना सबसे अच्छा है. यदि आपके बच्चे के पास दोनों हैं, तो इसे शाम को देना पसंद करें. यदि आपका बच्चा इस दवा को लेने के 30 मिनिट के भीतर उल्टी करता है, तो वही खुराक दो बारा दें, लेकिन अगर अगली खुराक का समय हो गया है, तो इसे छोड़ दें. कुछ नियमित खुराक के बाद आपका बच्चा बहतर महसूस करना शुरू कर सकता है. हाला कि अधिक्तम लाब सुनिश्चित करने के लिए आपको अभी भी निर्धारित खुराक को पूरा करना होगा. इसके अलावा, दवा को अचानक बंद करने से आपके बच्चे की स्थिती और खराब हो सकती है. यह दवा उल्टी, दस्थ, मतली, चक्कराना, शुष्क मूह, दाने और सिरदर्द जैसे कुछ मामूली और अस्थाई दुष प्रभाव पैदा कर सकती है. आम तौर पर, आपके बच्चे का शरीर दवा के अनुकूल हो जाने के बाद ये एपिसोड कम हो जाते हैं. हाला कि यदि ये प्रभाव आपके बच्चे को परेशान करते हैं या परेशान करते हैं, तो बिना किसी देरी के अपने बच्चे के डॉक्टर से परामर्ष करें. अपने बच्चे के डॉक्टर को बताएं कि क्या आपका बच्चा पहले से ही कोई दवा ले रहा है इसके अलावा अलजी, हिर्दे की समस्या, रक्त विकार, समवहनी विकार, जन्दोश, वायुमार्ग की रुकावट, फेफडे की विसंगती, त्वचा विकार, यकृत हानी और गुर्दे की खराबी के किसी भी पूर्व एपिसोड सहित अपने बच्चे का पूरा चिकित सा अतिहास बताएं, खुराक में बदलाव और आपके बच्चे के समगर उपचार की योजना बनाने के लिए यह जानकारी महत्वपूर्ण है, विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद, अगर आपको विडियो अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक करें, और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें, और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें, धन्यवाद